जब घड़ी का कांटा करता है चार बजे का इशारा तो खबरों से हाई हो जाता है पारा। क्यों? क्योंकि चार बजे हम चक्रव्यूह के साथ आपके सामने पेश होते हैं और चार ऐसे लोगों को चक्रव्यूह के चक्र में फंसाते हैं जिनकी पोल पट्टी सुनकर हर कोई हैरान हो जाए। नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। आज चक्रव्यूह के चक्र में फंसे हैं Bhim Army chief Chandrashekhar Azad, mafia Mukhtar Ansari का करीबी Reyaz अंसारी, बिश्नोई गैंग और एक सरकारी स्कूल। इन सभी का आज सारा काला चिट्ठा आपके सामने खोलते हैं और एक एक करके बताते हैं इनकी करतूतें। पहली खबर में बात Bhim Army के संस्थापक Chandrashekhar Azad Ravan की, जहां Switzerland में Ph.D कर रही Rohini Ghavri ने उत्तर प्रदेश के Nagina से चुनाव लड़ रहे Chandrashekhar पर बड़ा गंभीर आरोप लगाया है। रोहिणी पहले ही खुलासा कर चुकी है वो कि Chandrashekhar Azad के साथ रिलेशनशिप में थी और वहां उन्हें धोखा मिला। मध्य प्रदेश के इंदौर की सफाई कर्मी की बेटी रोहिणी ने Chandrashekhar का एक वीडियो भी जारी किया है जिसमें Chandrashekhar Azad उनके साथ वीडियो कॉल पर हैं और रोते हुए नजर आ रहे हैं। इस वीडियो को जारी करते हुए रोहिणी ने कहा कि उन्होंने झूठे आंसू दिखा दिखाकर उन्हें उन पर विश्वास करने के लिए मजबूर कर दिया। रोहिणी कहती है कि ये उनकी गलती है कि Ravan को उन्होंने सच्चा आंदोलनकारी इंसान मानकर उनके साथ खड़ी हो गई। रोहिणी का आरोप है कि Chandrashekhar ने उस समाज के सामने उन्हें झूठा साबित कर दिया है जिसके लिए वो विदेश में रहकर भी सोचती है। उनका कहना है कि उन्होंने सच्ची लड़की होने की सजा भुगती है। अकेले रहकर जिस मानसिक पीड़ा से उन्होंने खुद को संभाला उसके बारे में वो ही समझती हैं। वहीं Rohini Ghavri ने बड़ा आरोप लगाया है कि Chandrashekhar अपनी शादी के बारे में बात छिपाकर कई बहन बेटियों की इज्जत के साथ खेल चुके हैं। उन्होंने कहा कि ये महिला भी उनमें उनका साथ दे रही क्योंकि आंदोलन से करोड़ों रुपए आ रहे थे। उन्होंने कहा कि पहले पता होता तो कितनी मासूम लड़कियों की जिंदगी बर्बाद होने से बच जाती। उन्होंने Ravan को छल कपट वाला व्यक्ति करार देते हुए कहा कि वो कभी दलित समाज का नेता नहीं बन सकता। आपको बता दें कि Rohini Ghavri वाल्मीकि समाज से आती हैं। जनेवा में रह रही रोहिणी शिक्षा के प्रति जागरूकता फैलाने के साथ साथ दलित समाज के लिए भी आवाज उठाती रहती हैं। वो बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर में श्रद्धा रखती हैं। भारत सरकार से उन्हें एक करोड़ रुपए की स्कॉलरशिप प्राप्त हुई है। Rohini Ghavri ने भारत के ठेकेदारों की पोल खोलते हुए यूएन में बताया था कि भारत के प्रधानमंत्री ओबीसी समाज से आते हैं। वहां के दलित ऑक्सफोर्ड हार्वर्ड में सरकारी सहायता से पढ़ते हैं। इसके बावजूद विदेशी संस्थाएं भारत को गलत रूप में पेश करती हैं।
दूसरी खबर में बात योगी सरकार के तगड़े एक्शन की, जहां उत्तर प्रदेश के गाजीपुर में शनिवार को पुलिस ने मुख्तार अंसारी के करीबियों में शुमार Reyaz अंसारी पर बड़ी कार्रवाई की। पुलिस ने बहादुरगंज नगर पंचायत अध्यक्ष Reyaz अंसारी के अचल संपत्ति को कुर्क करने की कार्रवाई की है। इस दौरान क्षेत्र में पुलिस बल मौजूद रहा। दरअसल Reyaz अंसारी के खिलाफ अलग-अलग थानों में कई सारे मामले दर्ज है। आपको बता दें कि पुलिस ने Reyaz अंसारी के कुल पांच ठिकानों पर कार्रवाई करते हुए उसकी चल संपत्ति को कुर्क कर लिया। जिला प्रशासन की मौजूदगी में पुलिस ने मुख्तार अंसारी की मौत के बाद पहली बार उसके गैंग IS 191 के सदस्य और उसके करीबियों में शुमार बहादुरगंज नगर पंचायत अध्यक्ष Reyaz अंसारी के खिलाफ मुनादी कराकर कुर्की की कार्रवाई की। Reyaz अंसारी की 6 करोड़ 70 लाख की संपत्ति को जिला प्रशासन ने शनिवार को मुनादी कर कर कुर्क किया है। ये सभी प्रॉपर्टी कासिमाबाद कोतवाली क्षेत्र के अलग-अलग लोकेशन पर है। ये संपत्ति Reyaz, उसकी पत्नी, उसके साले और उसके दामाद के नाम पर रजिस्टर्ड बताई जा रही है। वहीं इसको लेकर एसपी ओमवीर सिंह ने बताया कि Reyaz अंसारी और उसकी पत्नी पर फर्जी नियुक्ति, कई लोगों की जमीनों पर जबरन कब्जा करने के साथ-साथ कई गंभीर मामले दर्ज है। उन्होंने बताया कि Gangster Act के तहत चार आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई की गई है। आरोप है कि बहादुरगंज के Reyaz अहमद अंसारी और उसकी पत्नी निखत परवीन, साले कमाल अहमद, दामाद एहतेशाम एक गिरोह बनाकर गैर वाजिब तरीके से कमाए गए पैसों से प्रॉपर्टी खरीदते थे। अगली खबर में बात सलमान खान पर हुए हमले की, जहां Mumbai Police ने जेल में बंद गैंगस्टर Lawrence Bishnoi और उसके भाई अनमोल बिश्नोई को सलमान खान के आवास के बाहर गोलीबारी की घटना मामले में वांटेड घोषित कर दिया है। अधिकारी ने बताया कि इस केस में गिरफ्तार विक्की गुप्ता और सागर पाल को बिश्नोई बंधुओं से निर्देश मिल रहे थे। दरअसल गैंगस्टर Lawrence Bishnoi दूसरे केस में गुजरात की साबरमती केंद्रीय जेल में बंद है, लेकिन माना जाता है कि उसका भाई कनाडा या अमेरिका में रहता है। उन्होंने कहा कि Mumbai Police जल्द ही लॉरेंस की हिरासत मांग सकती है। वहीं Lawrence Bishnoi के भाई अनमोल बिश्नोई ने ही सलमान के घर पर हमले के बाद एक सोशल मीडिया पोस्ट के जरिए इसकी जिम्मेदारी ली थी। उसने हमले को सिर्फ ट्रेलर बताया था। पुलिस ने बताया कि केस की जांच कर रही क्राइम ब्रांच ने भारतीय दंड संहिता की धारा 506(2 मौत या गंभीर चोट पहुंचाने की धमकी के साथ आपराधिक धमकी और 201 सबूतों को गायब करना या अपराध को बचाने के लिए गलत जानकारी देना, अपराधी को बचाने के लिए गलत जानकारी देना के तहत एफआईआर में जोड़ी है। बता दें कि सलमान खान के बांद्रा स्थित आवास गैलेक्सी अपार्टमेंट पर 14 अप्रैल की सुबह दो मोटरसाइकिल सवार लोगों द्वारा गोलीबारी करने के बाद पुलिस ने आईपीसी की धारा 307 हत्या का प्रयास के तहत प्राथमिकी दर्ज कराई, केस दर्ज किया। पुलिस ने 16 अप्रैल को विकी गुप्ता और सागर पाल को गुजरात के भुज से गिरफ्तार किया। अधिकारियों ने दावा किया कि जब गुप्ता मोटरसाइकिल चला रहा था तो पाल ने कथित तौर पर गोलियां चलाई, गोलियां बरसाई।
वहीं आपको बता दें कि घटना के बाद हमले की जिम्मेदारी लेते हुए अनमोल बिश्नोई के नाम से बनाया गया जो एक फेसबुक पोस्ट सामने आया, उस पर अधिकारी ने कहा कि जिस आईपी पते से, जिस आईपी एड्रेस से पोस्ट अपलोड किया गया था वो पुर्तगाल का पाया गया है। गौरतलब है कि इसे गोलीबारी की घटना से तीन घंटे पहले अपलोड किया गया था। पुलिस अधिकारी ने बताया कि अनमोल के नाम का फेसबुक अकाउंट एक विदेशी मोबाइल नंबर का है, जो वहां से उपयोग करते हुए बनाया गया था। आखिरी खबर में बात एक सरकारी स्कूल की, जहां उत्तर प्रदेश के सहारनपुर जिले में एक सरकारी स्कूल के अंदर नाबालिग हिंदू छात्रों को उर्दू भाषा के साथ इस्लामी तालीम देने का मामला सामने आया है। मामले की शिकायत बजरंग दल ने मुख्यमंत्री Yogi Adityanath के साथ साथ सहारनपुर के जिला अधिकारी और पुलिस अधीक्षक से भी की है। आरोपी टीचर का नाम गफ्फार अहमद बताया जा रहा है। आरोप यह भी है कि गफ्फार हिंदू बच्चियों को हिजाब और बुरके की खूबियां भी गिनाता है। ये शिकायत बुधवार 17 अप्रैल 2024 को ईमेल के जरिए दी गई है, ईमेल के माध्यम से भेजी गई है। आपको बता दें कि सहारनपुर से बजरंग दल पदाधिकारी हरीश कौशिक ने ये शिकायत पत्र मुख्यमंत्री और अधिकारियों को भेजा है। अपनी शिकायती ईमेल में कौशिक ने इन किताबों के वीडियो और स्क्रीनशॉट भी अटैच किए हैं, जिसके आधार पर उन्होंने गफ्फार पर मजहबी तालीम देने का आरोप लगाया है। अपनी शिकायत में उन्होंने बताया कि सहारनपुर के ब्लॉक सडोली कदीम क्षेत्र में आने वाले फैजाबाद इलाके में राजकीय प्राथमिक विद्यालय है। इस स्कूल में गफ्फार अहमद बतौर टीचर तैनात है। गफ्फार पर आरोप है कि वो स्कूल में पढ़ने वाले हिंदू बच्चों को जबरन अरबी किताबें पढ़ाता है। इसमें से कुल किताबें इस्लाम की मजहबी तालीम वाली बताई जा रही हैं। आगे हरीश कौशिक ने आरोप लगाया है कि हिंदू छात्रों को पढ़ाए जा रही इन अरबी भाषा वाली किताबों का उनके कोर्स से कोई वास्ता नहीं है, लेना देना नहीं है। इन किताबों को टीचर गफ्फार अहमद द्वारा खुद लाने की बात कही गई है। इसी पत्र में गफ्फार द्वारा हिंदू बच्चियों को हिजाब और बुरके की तारीफ भी सुनाए जाने का आरोप है। आरोप तो ये भी लगाया गया है कि गफ्फार की मजहबी तालीम का असर कुछ छात्र छात्राओं के बात और व्यवहार में भी दिखने लगा है। गफ्फार से प्रभावित होकर छात्रों ने अनुसूचित जाति एससी की संख्या अधिक बताई है। बजरंग दल पदाधिकारी के इस पत्र में छात्रों को मौखिक तौर पर काफिर, मोमीन और दोजख जैसी बातें बताने का जिक्र है। आरोप है कि यहाँ पढ़ाने वाला टीचर गफ्फार अहमद मूल निवासी सहारनपुर का ही दारुल उलूम देवबंद से जुड़ा है, जो वहां के तौर तरीके सरकारी स्कूल में भी लागू करना चाहता है। हरीश कौशिक ने गफ्फार के खिलाफ जांच करवा के कड़ी कार्रवाई करने की मांग की है। आज हमने देखा कैसे चक्रव्यूह के चक्र में Bhim Army chief Chandrashekhar Azad, mafia Mukhtar Ansari का करीबी Reyaz अंसारी, बिश्नोई गैंग और एक सरकारी स्कूल फंसे और उनकी पूरी पोल पट्टी खुलकर सबके सामने आ गई। चक्रव्यूह फिलहाल के लिए इतना ही, फिर पेश होंगे सनसनीखेज खुलासों के साथ। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए capital TV uttar pradesh. नमस्कार।